हेलो क्लास, आज से हम एक कंपनी अकाउंट्स का एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है अकाउंट्स ऑफ INSURANCE COMPANY. ये आपके स्टडी नोट नंबर फोर में आता है। तो आइए शुरू करते हैं। अकाउंट्स ऑफ INSURANCE COMPANY, ये आपके स्टडी नोट नंबर फोर का पार्ट है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहला सवाल जो दिमाग में आता है वो है कि इंश्योरेंस होता क्या है, आखिर लोग क्यों करवाते हैं और इसका कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। तो हम इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए ये एक पर्सन है, इनका नाम है मिस्टर प्रकाश। क्या नाम है इनका? मिस्टर प्रकाश। मिस्टर प्रकाश एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जैसे कि, और इनकी नॉर्मल एक नाइन टू फाइव जॉब है जिनमें इनको डिसेंट सा पे मिलता है, डिसेंट से पैसे मिलते हैं, ठीक है। अब क्या है, मिस्टर प्रकाश एक दिन अपने फ्रेंड के साथ बैठे हुए थे। किसके साथ बैठे हुए थे? अपने फ्रेंड के साथ। सब लोग अपने दोस्तों से मिलने जाते हैं ना, वैसे ये भी अपने दोस्त से मिलने गए। इनके दोस्त का नाम है मिस्टर करण, ठीक है, ये इनके फ्रेंड हैं, दोनों या दोस्त बैठे हुए थे। तो मिस्टर प्रकाश ने अपनी चिंता बताई। मिस्टर प्रकाश को क्या डर है कि उन्होंने अपने दोस्त को बताया कि देखो मेरी नौकरी भी इतनी कोई अच्छी है नहीं, ठीक है, मान लीजिए अगर कल को मुझे कुछ हो जाता है तो मेरी फैमिली का क्या होगा, कौन ध्यान रखेगा, ठीक है। सबको ये चिंता होती है, सबकी नॉर्मल लाइफ में टेंशन होती है कि अगर अकेले ब्रेड विनर मिस्टर प्रकाश हैं तो मिस्टर प्रकाश के बाद इनकी फैमिली में इनके दो बेटे हैं, इनकी वाइफ है, उनका क्या होगा। इन्होंने मिस्टर करण को बताया अपनी चिंता, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इनको क्या है, इनको है टेंशन किस बात की, अपनी लाइफ की। What after, what will happen after my life, what will happen after my life. इनको ये अपनी फैमिली के लिए टेंशन है, ठीक है। अब इनका एक बेटा भी है, इनके बेटे का क्या नाम है? इनके बेटे का नाम है सनी, ठीक है, इनका बेटा है। जैसे हम सबके पास में टू व्हीलर होता है ना, वैसे ये अभी क्लास ट्वेल्थ में है, ये अपने ट्यूशन जाता है और इसके पास एक एक्टिवा है। क्या है? एक्टिवा। अब मिस्टर प्रकाश को ये भी चिंता रहती है कि ये जो एक्टिवा है ये कहीं चोरी ना हो जाए, ठीक है। देखेंगे यहाँ पे ध्यान से क्या बात की हमने, एक मिस्टर प्रकाश हैं जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, ये है फादर, और इनको ये टेंशन है कि मेरी लाइफ के बाद में अगर मान लीजिए मेरी कभी भी डेथ हो जाती है, ठीक है, डेथ इज अनसर्टेन, डेथ का कोई पता नहीं है, कल को अगर मैं मर जाता हूँ तो मेरे बाद में मेरी फैमिली का क्या होगा। इनकी पहली टेंशन तो ये है। और दूसरी टेंशन इनकी एक और भी है कि इनका एक नालायक बेटा है जिसका नाम है सनी, जो जाता है ट्यूशन और वो आए दिन एक्टिवा की चाबी लगी छोड़ देता है, ठीक है, और प्लस वो चलाता भी बहुत गंदे तरीके से है, तो कभी एक्सीडेंट होने का भी खतरा बना हुआ है। उनको अपने बेटे की तो चिंता है ही है, साथ में एक्टिवा की भी चिंता है। तो ये दोनों टेंशन इन्होंने किसको बताई? मिस्टर करण को बताई, ठीक है। तो मिस्टर करण बोले कि भाई तेरी चिंता तो सही है, तेरा चिंता हो करना जायज है, लेकिन मेरे पास इसका एक सॉल्यूशन भी है। तो मिस्टर प्रकाश ने पूछा कि ऐसा क्या सॉल्यूशन है? फिर मिस्टर करण ने बताया क्यों ना अपनी ये दोनों चिंताएं तू किसी और को ट्रांसफर कर दे, ठीक है, किसी थर्ड पार्टी को ट्रांसफर कर दे। तो मिस्टर प्रकाश ने बोला कि ऐसा कौन होगा जो मेरी ये चिंताएं ले लेगा, ठीक है। तब मिस्टर करण ने जवाब दिया कि देखो आजकल क्या है ना, आजकल क्या बहुत लंबे टाइम से एक चीज है, उसको क्या बोलते हैं? इंश्योरेंस। क्या बोलते हैं? इंश्योरेंस, ठीक है। तुम अपना इंश्योरेंस करवा सकते हो, किसके पास जाके? INSURANCE COMPANY के पास जाके, ठीक है, INSURANCE COMPANY.
फिर मिस्टर करण ने, जो कि इनके फ्रेंड थे, उन्होंने ये भी बताया कि कौन सी INSURANCE COMPANY के पास में कौन सी INSURANCE COMPANY ने क्या क्या प्लान बता रखे हैं, आप कहाँ पे कवर हो जाओगे, ठीक है। तो फिर मिस्टर प्रकाश आगे गए कंपनी के पास में। तो यहाँ तक का कॉन्सेप्ट I guess सबको क्लियर है कि मिस्टर प्रकाश को दो चिंताएं थी, एक थी उनको अपने स्कूटर की चिंता और दूसरी चिंता थी कि मेरी लाइफ के बाद मेरी फैमिली का क्या होगा। दोनों चिंताएं उन्होंने अपने एक दोस्त से शेयर की। इस दोस्त ने इनको एक सॉल्यूशन बताया जिसको कहा जाता है इंश्योरेंस। क्या कहा जाता है? इंश्योरेंस। कि भाई तू इंश्योरेंस क्यों नहीं करवा लेता, अपना भी करवा ले और अपनी गाड़ी का भी करवा ले, ठीक है। इंश्योरेंस की चीज तो इन्होंने बता दी। अब मिस्टर प्रकाश गए INSURANCE COMPANY के पास, ठीक है। मिस्टर प्रकाश कहाँ चले गए? INSURANCE COMPANY के पास। ये रहे मिस्टर प्रकाश और ये है हमारी कंपनी, ठीक है। सब जानते हैं ना life insurance corporation of India का नाम आता है ना, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, वही एलआईसी है, ठीक है। तो मिस्टर प्रकाश को सबसे बड़ी चिंता तो थी कि क्या होगा अगर मेरा मैं मुझे कुछ हो गया तो। तो उन्होंने ये चिंता बताई एलआईसी को, ठीक है। एलआईसी के ऑफिस गए ये, इन्होंने बताया कि देखिए सर मेरी ऐसी ऐसी चिंता है और मुझे बहुत डर लगता है, और किसी मेरे एक दोस्त ने जिनका नाम है मिस्टर करण, उन्होंने बताया है कि आपके पास आऊं मैं, ठीक है। तब मिस एलआईसी ने बताया कि हाँ हम तो मिस्टर करण को जानते हैं। तो वो मिस्टर प्रकाश ने पूछा आप कैसे जानते हो? तो वो बोले कि वो हमारे एजेंट हैं। क्या है? एजेंट, मिस्टर करण। तो मिस्टर प्रकाश ने बोला चलिए ठीक है वो एजेंट हैं जो भी हैं, बट उन्होंने मुझे सही बात बताई है, अब आप मुझे इंश्योरेंस करवा दीजिए मेरी जिंदगी का, ठीक है। तो एलआईसी ने क्या बोला? एलआईसी ने बोला कि हाँ बिल्कुल आप आए हैं तो हम आपका इंश्योरेंस जरूर करेंगे, लेकिन बदले में हमको भी तो कुछ चाहिए ना। अगर एलआईसी बिजनेस कर रही है तो बिजनेस किसी चीजों पे चलता है, ठीक है। तो इन्होंने कहा बदले में हमें कुछ चाहिए होगा। तो मिस्टर प्रकाश बोले क्या चाहिए आपको? तो फिर एलआईसी ने पूछा आप कितना अमाउंट का इंश्योरेंस करवाना चाहते हो?
इसका मतलब आप क्या चाहते हो कि अगर आपको कुछ हो जाए, अगर मान लीजिए किसी भी कारण से अगर आपकी कल को डेथ हो जाती है, तो आप क्या चाहते हैं कि कितना पैसा हम आपकी पत्नी को या आपके बेटे को, जिनको भी आप चाहते हैं उनको हम दे दें। तो मिस्टर प्रकाश ने दिमाग लगा के सोचा कि पचास लाख सही रहेगा। कितना सही रहेगा? पचास लाख। तो फिर एलआईसी ने बताया कि ठीक है, आप पचास लाख का इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दस हजार रुपए हमको देने पड़ेंगे। ठीक है, दस हजार रुपए मंथली देने पड़ेंगे, फिर हम आपका इंश्योरेंस कर देंगे। ठीक है, तो जो अब इतना अमाउंट देने के लिए अगर कोई नुकसान हो जाता है तो बदले में INSURANCE COMPANY जो लेती है उसको क्या कहते हैं? प्रीमियम। जो ये दस हजार रुपए लेगी मंथली, उसको क्या कहते हैं? प्रीमियम। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। मिस्टर प्रकाश हर महीने दस हजार रुपए देंगे एलआईसी को। ठीक है, किस बात के? कि अगर कल को मुझे या मेरी जिंदगी को अगर कुछ हो जाता है तो आप जिस जो पैसा हमने अमाउंट अग्री किया है वो आप मेरी फैमिली को देंगे। तो उस अमाउंट को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है क्लेम। क्या कहा जाता है? क्लेम। मिस्टर प्रकाश, अगर मान लीजिए कल को मिस्टर प्रकाश की डेथ हो गई तो मिस्टर प्रकाश की जो वाइफ हैं वो एलआईसी से क्लेम कर सकती हैं कितने रुपए? जो भी आपका पॉलिसी अमाउंट है। इन मिस्टर प्रकाश ने कितने की पॉलिसी ली थी? पचास लाख रुपए की। ठीक है, ये दो बातें समझ में आ गई कि आपको प्रीमियम देना पड़ेगा मंथली, मिस्टर प्रकाश को देना पड़ेगा मंथली प्रीमियम। ठीक है, और बदले में अगर कल को कोई दुर्घटना हो जाती है, कोई अनहोनी घटना हो जाती है, तो एलआईसी जो है वो मिस्टर प्रकाश की बीवी को या उनके बच्चों को क्लेम अमाउंट देगी। ठीक है, कितना? पचास लाख रुपए का। ठीक है, ये उनका क्या हो जाएगा? Policy amount. यहां तक की बात सबको क्लियर है I hope. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, एक और चीज आती है। हम्म, देखो क्या है ना, कभी भी जब भी अगर आप टीवी पे अगर कभी ध्यान से देखेंगे तो जब भी किसी INSURANCE COMPANY का एड आता है, ठीक है, सब अपना एड करते हैं ना, एडवर्टाइजमेंट करते हैं ताकि लोगों को पता चले कि उनकी कंपनी क्या-क्या पॉलिसीज दे रही है और आप किस-किस तरीके से अपने आप को इंश्योर करवा सकते हैं। ठीक है, तब उस टाइम नीचे एक जल्दी से एक बात बोली जाती है, insurance is subject matter of solicitation, ठीक है। मतलब कि इंश्योरेंस जो है वो आग्रह की विषय वस्तु है। इसका मतलब क्या होता है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि कोई भी INSURANCE COMPANY सीधे किसी भी इंसान के पास नहीं जा सकती, उसको हमेशा कैसे जाना पड़ेगा, ऐसे इंश्योरेंस एजेंट के थ्रू। मतलब यहाँ पे एलआईसी सीधे जाके मिस्टर प्रकाश को नहीं बोल सकती थी, उनको डरा नहीं सकती थी कि अरे देखो कल को तुम मर जाओगे, हो सकता है एक्सीडेंट हो जाए तुम्हारा, है, या फिर कहीं कुछ भी दुर्घटना हो जाए, हार्ट अटैक आ जाए, कुछ भी हो जाए, तो तुम हमसे इंश्योरेंस करवा लो। ऐसा एलआईसी नहीं कर सकती, ठीक है, क्योंकि कुछ नियम कानून बनाए गए हैं, ठीक है। वो नियम कानून कहते हैं कि INSURANCE COMPANY को अगर किसी कस्टमर के पास जाना है, किसी पर्सन के पास जाना है, तो वो कैसे जाएगी, थ्रू एजेंट। तो कभी भी ध्यान, अगर आपके घर में भी बड़ों के साथ में ऐसा होता होगा, कई बार फोन आते हैं लोगों के कि इंश्योरेंस ले लीजिए, या फिर कई लोग एज एन इंश्योरेंस एजेंट काम भी करते हैं, वो इंश्योरेंस एजेंट ही लोगों से बातें करते हैं और अगर किसी को इंश्योरेंस की जरूरत होती है तो फिर उनको गाइड करते हैं कि आपको इस कंपनी का ऐसे प्लान लेना चाहिए। समझ में आया? तो इंश्योरेंस के टॉपिक में तीन पार्टीज होती हैं। एक हो गई कौन सी, कंपनी, ठीक है, जो है life insurance corporation of India. इसका दूसरा नाम भी होता है, इनको कहते हैं इंश्योरर, ठीक है। इंश्योर करने वाले को क्या बोलते हैं, इंश्योरर, ठीक है। और जो इंश्योर हुआ, यहाँ पे कौन इंश्योर हुआ, मिस्टर प्रकाश, तो इनको क्या बोलेंगे, इंश्योर्ड। क्या बोलेंगे, इंश्योर्ड। ये बात ध्यान में रहेगी। जो जिस बंदे ने इंश्योरेंस किया उसको बोलते हैं इंश्योरर, और दूसरे बंदे को क्या बोलते हैं, इंश्योर्ड। क्या बोलते हैं, इंश्योर्ड, ठीक है। इंश्योरर और इंश्योर्ड सबको समझ में आ गया है, I hope. आप नेक्स्ट चीज देखिए, इनके बीच का तो फंडा एकदम क्लियर हो गया है कि मिस्टर प्रकाश मंथली प्रीमियम देंगे और कल को अगर मिस्टर प्रकाश को कुछ हो जाता है तो लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन क्लेम देगी पचास लाख रुपए का, जो कि इनकी बीवी को मिलेगा या इनके बच्चों को मिलेगा, ठीक है। अब ये ये मिस्टर करण क्या कर रहे हैं, इनका क्या फायदा है, ये क्यों INSURANCE COMPANY की तरफ से बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ ध्यान रखिए, इनको मिलता है बदले में कमीशन। क्या मिलता है, कमीशन।
ये कमीशन के लिए काम करते हैं, ठीक है। मान लीजिए मिस्टर करण को दस ऐसे लोग मिल गए जो लाइफ इंश्योरेंस लेना चाहते हैं, जिनको अपनी जिंदगी के लिए सोच के खतरा होता है कि हाँ चलो ठीक है, अगर आज मुझे कल, अगर आज मुझे कुछ हो गया तो कल को मेरी फैमिली का क्या होगा। ऐसे दस लोग मिस्टर करण को मिल गए। पूरे दस लोगों को इन्होंने इंश्योरेंस पॉलिसी दिलवा दी। किससे दिलवा दी? एलआईसी से, ठीक है, उनको इंश्योर करवा दिया। तो अब बदले में एलआईसी क्या देगी? कमीशन देगी। किसको देगी? मिस्टर करण को, ठीक है। कौन दे रहा है यहाँ पे कमीशन? एलआईसी, INSURANCE COMPANY देगी कमीशन एजेंट को, इंश्योरेंस एजेंट को, ठीक है। I hope ये बात क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। ये थोड़ा सा कम क्लियर लग रहा है तो मैं इसको रब कर देती हूँ। इनको कहा जाता है इंश्योरर और इनको कहते हैं इंश्योर्ड, ठीक है। ये हो गई आपकी INSURANCE COMPANY. अब इस चैप्टर में हम किसके अकाउंट्स करने वाले हैं? INSURANCE COMPANY के। किसके करने वाले हैं? INSURANCE COMPANY के। तो हम जो भी बात करेंगे वो किसको ध्यान में रखकर करेंगे? INSURANCE COMPANY को, ठीक है। ये बात क्लियर है। अब मैं यहाँ आपको ऐसी ही तीन बातें बताने वाली हूँ, आप बहुत ध्यान से सुनेंगे। जो प्रीमियम होता है वो कौन देता है? मिस्टर प्रकाश जैसे लोग जो हैं, जिनको पॉलिसी होल्डर कहा जाता है, जिन्होंने अपने आप को इंश्योर करवाया है, वो किसको देते हैं? कंपनी को। कंपनी को प्रीमियम मिल रहा है तो it is an income for company. ये कंपनी के लिए क्या है? इनकम। ये बातें बहुत ध्यान से सुनना क्योंकि आगे चल के ये काम आएगा और ये ही चीज थोड़ी कंफ्यूजिंग हो जाएगी, तो जब तक दिमाग में क्लैरिटी नहीं रहेगी तब तक बहुत दिक्कत होगी, ठीक है। तो प्रीमियम क्या है? यह है इनकम कंपनी के लिए। आप मुझे बताएंगे कि कमीशन क्या है? कमीशन कौन किसको दे रहा है? INSURANCE COMPANY दे रही है मिस्टर करण को, एजेंट को। INSURANCE COMPANY के पास से पैसे जा रहे हैं, तो ये क्या है? खर्चा। लिख देंगे यहाँ पे it is an expense for insurance company.
Am I clear? ठीक है, नेक्स्ट है क्लेम्स। मान लीजिए यहाँ पे मिस्टर प्रकाश की अनफॉर्चुनेटली डेथ हो जाती है, ठीक है, वो जिस फैक्ट्री में काम करते हैं वहां पे फायर मतलब ब्रोक आउट हो जाती है, वहां पे आग लग जाती है और इस वजह से इस दुर्घटना में उनकी डेथ हो जाती है। तो अब मिस्टर प्रकाश की जो वाइफ है वो कहाँ जाएंगी? एलआईसी के पास जाएंगी, बोलेंगी देखिए आपने मेरे पति का इंश्योरेंस कर रखा था जिसका पॉलिसी अमाउंट है पचास लाख रुपए, ठीक है, आप प्लीज मुझे ये दे दीजिए क्योंकि उनकी डेथ हो गई है और मुझे अब आगे इन पैसों की जरूरत है। तो एलआईसी भी देखेगी कि हाँ ऐसा असलियत में हुआ है, ठीक है, वेरीफाई करेगी, वेरिफिकेशन करेगी, जांच पड़ताल करेगी कि उनकी सच में डेथ हुई है और फिर ये पचास लाख के क्लेम को, दावे को, क्लेम का मतलब होता है दावा, इसको पास कर देगी, ठीक है। तो अब एलआईसी के पास से पैसे जा रहे हैं, एरो के निशान को आप देखेंगे और उससे आपको समझ में आ जाएगा कि जो चीज आ रही है वो इनकम और जो कुछ भी जा रहा है वो क्या है, खर्चा, ठीक है। तो क्लेम भी एक्सपेंस है, it is an expense for insurance company. तो I hope सबको इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट आखिर क्या है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि मिस्टर प्रकाश हैं, मिस्टर प्रकाश को कुछ रिस्क समझ में आ रहे थे, कुछ चिंताएं थी उनको, क्या थे रिस्क? एक तो उनको अपनी लाइफ को लेके चिंता थी और दूसरा उनको अपने स्कूटर की भी चिंता थी, लेकिन पहली प्रायोरिटी क्या है, उनकी लाइफ। तो उन्होंने सोचा कि ठीक है, उनके एक दोस्त ने उनको सलाह दी कि आप इंश्योरेंस करवा लीजिए, ठीक है। तो वो किसके पास गए, life insurance corporation of India LIC के पास में गए, जो कि एक INSURANCE COMPANY है। मिस्टर प्रकाश ने वादा किया कि मैं आपको हर महीने दस हजार रुपए प्रीमियम दूंगा। तो एलआईसी ने भी उनको वादा किया कि अगर आपकी कल को डेथ हो जाती है तो उसमें, उस केस में हम आपके जो भी नॉमिनी हैं, जिनको भी आप चाहते हैं कि हम पैसे दें, उनको हम पचास लाख रुपए का क्लेम दे देंगे, ठीक है। और इस, इस मिस्टर प्रकाश को लाने के लिए मिस्टर करण को INSURANCE COMPANY ने क्या दिया, कमीशन। अब कुछ लोगों का सवाल होगा कि एलआईसी सीधे ही बात क्यों नहीं कर सकती या मिस्टर प्रकाश सीधे ही क्यों नहीं जा सकते। तो ये एक नियम बनाया गया है इंडिया में कि INSURANCE COMPANY सीधे नहीं जा सकती, हमेशा बीच में एक इंश्योरेंस एजेंट होना चाहिए, ठीक है। तो अब ये जो ट्रांजैक्शन है ये क्या हो गया, ये हो गया एक कॉन्ट्रैक्ट। क्या हो गया? कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट है सीधा सीधा ये, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंश्योरेंस पॉलिसी। यहाँ तक I hope किसी को कोई भी दिक्कत नहीं है, ये इंश्योरेंस का सीधा सीधा कॉन्सेप्ट है। फिर हमने तीन चीजें की बात की कि प्रीमियम जो है वो इनकम होती है INSURANCE COMPANY के लिए, कमीशन खर्चा होता है INSURANCE COMPANY के लिए क्योंकि देना पड़ता है एजेंट को, ठीक है। क्लेम भी एक खर्चा होता है क्योंकि पैसा किसके पास से जा रहा है, एलआईसी के पास से पैसा जा रहा है, ठीक है। यहाँ तक की बात सबको क्लियर है। तो ये तो हो गया कॉन्सेप्ट। आइए अब हम कुछ डेफिनेशंस लिखते हैं जिनसे हमें इनका मतलब समझने में और क्लैरिटी मिलेगी। तो सबसे पहले हम लिखेंगे डेफिनेशन कि इंश्योरेंस क्या होता है, ठीक है। Insurance, it is an thing, it is a thing providing protection against a risk which can arise due to happening of an unforeseen event. ठीक है, example, theft of Activa causing financial loss to the owner and loss of life causing loss to the family.
Both can be insured. ठीक है, तो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, ध्यान से देखेंगे, आपको क्या मिल रहा है, प्रोटेक्शन। ठीक है, जिसके भी दिमाग में किसी तरीके की चिंता है उसको उसके लिए क्या मिल रहा है, प्रोटेक्शन। ठीक है, किस चीज से प्रोटेक्शन मिल रहा है, अगेंस्ट अ रिस्क। कोई तो खतरा है जिसके बदले में आपको प्रोटेक्शन चाहिए। ठीक है, ये खतरा कब अराइज हो सकता है, on the happening of unforeseen event. कोई ऐसी चीज जो अभी तक हुई नहीं है बट फ्यूचर में हो सकती है। ठीक है, उससे कोई खतरा अराइज हो सकता है और उस खतरे से बचने के लिए प्रोटेक्शन के लिए इंश्योरेंस करवाया जाता है। जैसे कि सबको पता है कि जो भी हम एक्टिवा या स्कूटर यूज करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में, उसका इंश्योरेंस होता है। ठीक है, हम अपने टू व्हीलर्स का, फोर व्हीलर्स का इंश्योरेंस करवा कर रख, तो इस तरीके के टू व्हीलर्स में कुछ भी लॉस हो सकता है, जैसे एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, या कोई चुरा कर ले गया, ठीक है, या आग लग गई तो उसमें जल गए, बहुत सारे रिस्क होते हैं। ठीक है, और कुछ ऐसे इवेंट्स होते हैं, फ्यूचर इवेंट्स, जिनको आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो आप अपने आप को क्या करना, अगर आप अपने आप को प्रोटेक्ट करवाना चाहते हो तो इसके लिए आप लेते हैं इंश्योरेंस। ठीक है, इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट I guess बहुत क्लियर है। अब नेक्स्ट जो हमारा टर्म है वो है प्रीमियम। हाँ जी, तो what is premium? It is an amount of money, it is an amount of money paid by policy holder. Policy holder कौन? जिसने इंश्योरेंस लिया, जिसको क्या बोलते हैं, insured, to insurance company in order to secure the risk. ठीक है, तो अमाउंट ऑफ मनी है जो कि पॉलिसी होल्डर पे करते हैं INSURANCE COMPANY को अपना रिस्क सिक्योर करने के लिए। ठीक है, In return policy holder get a contract of insurance also known as policy document. अब अगर आप प्रीमियम दे रहे हो तो सब कुछ रिटर्न में होता है ना, तो INSURANCE COMPANY एक आपको इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना के देगी जिसको क्या बोलते हैं, पॉलिसी डॉक्यूमेंट। ठीक है, इस पॉलिसी डॉक्यूमेंट में सब कुछ लिखा रहता है कि आप कितना प्रीमियम देंगे, ठीक है, आपका क्लेम अमाउंट क्या है, मतलब कि आपका पॉलिसी अमाउंट क्या है। नेक्स्ट, जो हमने पहले भी बात की थी कि premium, it is an income for the INSURANCE COMPANY. ये बात अपने दिमाग में बैठा लेंगे कि प्रीमियम INSURANCE COMPANY के लिए क्या है, इनकम। ठीक है, it is an income for INSURANCE COMPANY. ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं कमीशन पे। कमीशन क्या होता है, कमीशन कौन किसको देता है? सबसे पहले तो ये INSURANCE COMPANY देती है, INSURANCE COMPANY देती है, किसको देती है? इंश्योरेंस एजेंट को। किसको देती है? एजेंट को। तो ट्रांजैक्शन फ्लो समझ में आया? INSURANCE COMPANY किसको देती है? एजेंट को। लिखेंगे it is certain percentage of income generated. जो भी इनकम जनरेट हुई है INSURANCE COMPANY का, उसका सर्टेन परसेंटेज होता है, कुछ फिक्स परसेंटेज होता है, which is given to insurance agents as compensation for the business generated by them. ठीक है, क्योंकि इंश्योरेंस एजेंट्स क्या करते हैं, कंपनीज के पास में ऐसे लोग लेके आते हैं जिनके पास चिंता है और जो अपने अमाउंट को इंश्योर करवाना चाहते हैं। ठीक है, बदले में कंपनी क्या करती है, कंपनी कहती है कि ठीक है एक सर्टेन परसेंटेज इनकम का हम आपको देंगे एज कमीशन। ठीक है, तभी तो एजेंट को भी कुछ लालच होगा, कुछ पैसे का उनको भी वो होगा, तभी तो वो काम करेंगे। ये बात समझ में आ रही है? तो कमीशन क्या है? It is an expense for insurance company. Insurance मैं आपको पूरा ये लिखवा रही हूँ, बार बार लिखवा रही हूँ, क्योंकि ये जो चीज है ये आगे चल के थोड़ा कॉम्प्लिकेट होने वाली है। तो आगे इसी बात को समझने के लिए आज इस बात पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। इसीलिए मैंने आपको लिखवाया है कि कमीशन क्या होता है, खर्चा होता है। किसके लिए खर्चा होता है? INSURANCE COMPANY के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है क्लेम्स। क्लेम्स क्या होते हैं? ठीक है, तो it is in it is a formal request by policy holder. Policy holder कौन आता होता है? जिस बंदे ने अपना रिस्क इंश्योर करवाया है, मतलब कि इंश्योर्ड बंदा। It is an formal request by policy holder to, किसको रिक्वेस्ट करते हैं? INSURANCE COMPANY को। ठीक है, to compensate the loss happened due to an unforeseen event. ये रिक्वेस्ट कौन करता है? पॉलिसी होल्डर करते हैं। किसको करते हैं? INSURANCE COMPANY को, कि प्लीज आप हमें कॉम्पनसेट कीजिए जो लॉस हो गया है। ठीक है, किस वजह से हुआ है? एक अनफोर्सीन इवेंट की वजह से हुआ है, जिसके लिए इसीलिए तो हमने आपसे इंश्योरेंस करवाया था, आज वो चीज हो गई है, तो अब हमने जो पॉलिसी अमाउंट लिया था आपसे, जो अमाउंट हमारे पॉलिसी डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है कि इतना INSURANCE COMPANY पे करेगी अगर कोई अनफोर्सिन इवेंट हो जाता है तो, तो वो अमाउंट आप हमको दे दीजिए। ठीक है, ये क्या होता है? ये भी खर्चा होता है। किसके लिए होता है? INSURANCE COMPANY के लिए। It is an expense for insurance company. ये बात समझ में आ गई है? ठीक है, हमने चारों चीजें पढ़ ली कि इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है, प्रीमियम का मतलब क्या होता है, क्लेम्स का मतलब क्या होता है और कमीशन का मतलब क्या होता है। सारी चीजें अब क्लियर हैं। ठीक है, जो बंदा अपनी चिंता लेके जाता है INSURANCE COMPANY के पास उसको बोलते हैं इंश्योर्ड। जिसके रिस्क को एकदम कवर किया गया है उसको क्या बोलते हैं? इंश्योर्ड। और जो इंश्योरेंस करती है जैसे कि INSURANCE COMPANY, इसको उसको क्या बोलते हैं? इंश्योरर। ठीक है, क्या बोलते हैं? इंश्योरर। ठीक है जी, अब हम अपनी नेक्स्ट चीज लेते हैं जो कि है types of insurance. Types of insurance. Insurance दो टाइप के होते हैं, ठीक है, मेनली दो टाइप में कवर हो जाते हैं। पहला तो होता है, जैसा कि अभी तक हमने बात की है, पहले है लाइफ इंश्योरेंस। क्या है? Life insurance. लाइफ इंश्योरेंस नाम से ही पता चल रहा है कि काफी सारे लोगों को ये टेंशन होती है कि उनके जाने के बाद में उनकी अगर डेथ हो जाती है, उनके बाद में उनकी फैमिली का क्या होगा। वो अपनी फैमिली के लिए कुछ पैसा छोड़कर जाना चाहते हैं ताकि जिंदगी आसान हो जाए उनकी फैमिली के आगे के लिए। ठीक है, तो लाइफ इंश्योरेंस इसीलिए करवाया जाता है। लाइफ इंश्योरेंस में आपके दो टाइप होते हैं, ज्यादा डिटेल में हम नहीं जाएँगे, बस सिर्फ कॉन्सेप्ट समझेंगे कि कॉन्सेप्ट क्या है। ठीक है, तो एक होती है एंडाउमेंट प्लान्स और दूसरा टाइप होता है होल लाइफ plans. Endowment plans में क्या होता है, मान लीजिए किसी ने ऐसा लाइफ इंश्योरेंस प्लान लिया है कि जैसे ही वो 70 इयर्स के हो जाएंगे या फिर 60 इयर्स के हो जाएंगे, उसके बाद में उनको अपनी पॉलिसी का अमाउंट मिल जाएगा। ठीक है, तो एंडाउमेंट प्लान्स में क्या होता है कि आप जैसे ही एक सर्टेन एज को टच करेंगे वैसे ही आपका स्पेसिफाइड अमाउंट आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, specified amount will be given on attainment of specific age. जैसे ही पॉलिसी होल्डर एक स्पेसिफिक एज का हो जाएगा उसको अमाउंट दे दिया जाएगा। ये प्रोसेस होता है एंडाउमेंट प्लान्स का। ठीक है, होल लाइफ प्लान्स क्या होते हैं? होल लाइफ प्लान्स मतलब ये पैसा तभी दिया जाएगा पॉलिसी का अमाउंट अगर आपकी डेथ हो जाती है तो उसी केस में इसका पैसा दिया। तो यहाँ पे family receives a specified amount after the death of policy holder. जब पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है उसके बाद में फैमिली को इसका पैसा मिलता है। पॉलिसी होल्डर मतलब इंश्योर्ड, जो बंदा इंश्योर्ड है। तो लाइफ इंश्योरेंस ये होती है। ठीक है, I hope life insurance clear होगा सबको कि जब अगर आपको अपनी लाइफ का रिस्क है और आप ये सोच रहे हैं कि आपके बाद क्या होगा तो उस केस में आप लाइफ इंश्योरेंस लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा जो सेकेंड टाइप है वो है जनरल इंश्योरेंस। क्या है? जनरल इंश्योरेंस। नाम से ही पता चल रहा है जनरल इंश्योरेंस मतलब जिसमें लाइफ के अलावा बाकी सब कुछ आ जाए। ठीक है, तो इसके चार टाइप्स हैं। फर्स्ट है फायर इंश्योरेंस।
ठीक है। फायर इंश्योरेंस ऑब्वियसली नाम से बहुत ही क्लियर है कि आग लग जाने की स्थिति में बहुत सारा नुकसान होता है, सबको पता है, ठीक है। तो कंपनीज, बिजनेसेस सब लोग अपना इंश्योरेंस करवा के रखती हैं कि अगर कल को आग लग जाए तो उस केस में हमको फायर इंश्योरेंस से हमें पैसा मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ। काफी सारी कंपनीज ऐसी होती हैं जिनका बिजनेस ही फायर प्रोन होता है, जहाँ पे आग लगने की संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं। ऐसी एक केस स्टडी थोड़े टाइम पहले क्या हुआ था, एक कंपनी है जो एक स्पेसिफिक बच्चों के डायपर्स एंड ऑल बनाती है, मम्मी पोको पैंट्स के नाम से, उनकी फैक्ट्री में आग लग गई थी, ठीक है। बड़ी फैक्ट्री थी, बड़ी आग लगी थी, बहुत सारा नुकसान हुआ था, बट क्योंकि उन्होंने फायर इंश्योरेंस से अपने आप को कवर करा रखा था तो उनको उनका पैसा मिल गया, ठीक है, ज्यादा उनको रिस्क नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है मरीन इंश्योरेंस। मरीन मतलब पानी से रिलेटेड, ठीक है। अब ये जितने जो शिप्स एंड ऑल हैं, ये जो चलते हैं, तो इनमें ऑब्वियसली देखो इनमें कुछ ना कुछ तो कभी एक्सीडेंट हो जाता है, कभी क्या होता है, कभी कभी तो पूरा शिप डूब जाता है। अगर आपको ध्यान हो, सबने मूवी देखी होगी टाइटैनिक, ठीक है। टाइटैनिक का जहाज कब डूबा था? 1914 में, ठीक है। उस टाइम भी उसका इंश्योरेंस हुआ हुआ था, ठीक है, इंश्योरेंस हो रखा था टाइटैनिक का, और इसलिए उस टाइम ज्यादा लॉस नहीं हुआ, ठीक है। INSURANCE COMPANY को पे करना पड़ा जो भी लॉस हुआ। नेक्स्ट है बर्गलरी। यहाँ पे किस चीज का इंश्योरेंस होता है? इंश्योरेंस फ्रॉम थेफ्ट। जैसे ज्वेलरी के स्टोर्स हैं, ठीक है, वहां पे चोरी होना आम बात है, मतलब सबके चोरों के रडार में होते हैं ज्वेलरी स्टोर्स, ठीक है। तो काफी सारे ज्वेलरी स्टोर्स ऐसे भी होते हैं जो अपना इस टाइप का थेफ्ट से इंश्योरेंस करवाकर रखते हैं। नेक्स्ट है मिसलेनियस। मिसलेनियस में आपके सब कुछ आ गए जो भी इनमें कवर्ड नहीं है। इन आगे के तीन सब टाइप्स में जो भी कवर ना हो वो सब कहाँ आ गए? मिसलेनियस में। इसके इसमें आपके जैसे आ जाते हैं एक्सीडेंट्स। एक्सीडेंट से लोग इंश्योरेंस करवा के रखते हैं, ठीक है, कि अगर मान लो एक्सीडेंट हो जाता है और कोई पार्टी क्लेम कर देती है कि हमारा हमको इतना इतना नुकसान हो गया, तो वो पैसा कौन बियर करेगा? INSURANCE COMPANY. जो गाड़ी में नुकसान हुआ है उसकी भरपाई कौन करेगा? INSURANCE COMPANY, ठीक है।
क्लियर है ये बात? अच्छा, एक चीज मैं यहाँ पे और बताना चाहूंगी आप लोगों को, ये हमने टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस देखे, दो टाइप है, life insurance and general insurance, ठीक है। जनरल इंश्योरेंस में आपका फायर इंश्योरेंस आ गया, marine insurance, burglary and miscellaneous insurance. Miscellaneous में जो कुछ भी आगे के तीन में नहीं कवर्ड है, आगे के तीन को छोड़ के बाकी सब कुछ मिसलेनियस इंश्योरेंस में आ गया। And life insurance is endowment plans and whole life plans. अब एक और चीज, मान लो हम बात करते हैं, हमने एक फैक्ट्री की बात की जहां आग लग गई थी, उस फैक्ट्री में कितने की असेट्स हैं, उसकी टोटल वैल्यू क्या है, ये सबको पता है, ठीक है। ये INSURANCE COMPANY वैल्यू कर सकती है। तो इन केसेस में एक फिक्स अमाउंट होता है जिसका इंश्योरेंस होता है और वो हर केस में सेम ही रहता है, ठीक है। कंपनी अगर मान लीजिए उस फैक्ट्री में 100 करोड़ की असेट्स हैं, ठीक है, तो कंपनी ये नहीं कह सकती कि हमको 200 करोड़ का इंश्योरेंस चाहिए। अगर 100 करोड़ की असेट है तो 100 करोड़ का ही इंश्योरेंस मिलेगा, ठीक है। लेकिन जब हम बात लाइफ इंश्योरेंस की करते हैं तो यहाँ पे किसी आदमी की लाइफ की कितनी वैल्यू है ये कोई भी वैल्यू नहीं कर सकता, आदमी खुद कर सकता है, ठीक है। मान लीजिए कोई नॉर्मल सा वर्किंग एम्प्लॉय है, ठीक है, कोई वर्किंग पर्सन है, वो अपनी अगर लाइफ का इंश्योरेंस करवाना चाहता है तो उसने सोच रखा है, जैसे मिस्टर प्रकाश ने सोचा हुआ था कि हम 50 लाख का इंश्योरेंस लेना चाहते हैं। अब इसी जगह अगर मैं मिस्टर अंबानी को डाल दूं तो मिस्टर अंबानी क्या 50 लाख से सेटिस्फाइड हो जाएंगे? नहीं, वो कितने में सोचेंगे, वो करोड़ में सोचेंगे, ठीक है। तो लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस में ये चीज एक और फर्क आ जाती है कि जनरल इंश्योरेंस के केस में जो भी असेट की या जो भी वैल्यू है वो फिक्स रहती है, और लाइफ इंश्योरेंस के केस में हर पर्सन अपनी वैल्यू खुद डिसाइड करता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे पॉलिसी अमाउंट्स वेरी कर सकते हैं। I hope मैं यहाँ अभी वेरी क्लियर हूँ। यहाँ पे हमने अभी तक क्या क्या कर लिया है, हमने इंश्योरेंस का कॉन्सेप्ट कर लिया है, इंश्योरेंस में कैसे चीज़ें फ्लो होती हैं, क्या तीन चीज़ें हैं और किसको इनकम माना जाता है, किसको एक्सपेंस माना जाता है, सबकी डेफिनेशंस पढ़ ली हैं, ठीक है। और टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस भी कर लिया है जो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, general insurance and life insurance. आज की क्लास में इतना ही। अगली क्लास में हम इंश्योरेंस के थोड़े और एडवांस लेवल के कॉन्सेप्ट्स कवर करेंगे, ठीक है। Thank you for watching.